हाई दोस्त विजदम जास्त में आपको स्वागत है मेरा नाम सायद गोरी महमद और मैं हिस्ट्री फैकल्टी हूँ आज मैं इंडियन आर्टन कल्चर की चर्चा सवाल और जवाब के रूप में देने वाला हूँ आप ध्यान से सुन लिए जिएगा पेट्रोग्लिफ क्या थे पूर्व इतिहासिक पांडुली पिया पूर्व इतिहासिक शहल चित्र पूर्व इतिहासिक वास्तुकला इग्नान और चावता हो गया पूर्व नुर्थ्यका इतिहासिक रूप और यह पेट्रो ग्रिफ यह हो गया पूर्व एतिहासिक शैल चित्र प्री हिस्टारिक राख्पेट्टि पूर्व एतिहासिक शैल चित्रуск सैट हो गया भीम भैटका क्या हो गया वो भीम भीम भैटका भीम भैटका एक भौत बड़ा साइट है और एंशियंट राकट केव पेंटिंग्स यहां पर किया गए है फतर पर और गुफाए के दिवार पर एक चित्र बनाया गया इसी को कहते है प्री हिस्टारिक राख पेंटिंग्स रैट पूर्व एतिहासिक शैल चित्र भीम भैटका आज के मध्यप्रदेश स्टेट में होते हैं भीम भैटका गुफाइं और इस गुफाएं में कई जन्तु और कई वेपन्स हात्यार के हर वेपन और आस्त्र को यहां पर डेपिक्ट किया गया बीम वेटका के गुफाएं पर दिवारों पर खास करके वहां का जो कहीं जानवर जैसा एलेफेंट हो गया हाती और बेर हो गया और तीसरा बालू कहते है उसको और एंटिलोप और डीर हिरन हो गया और उसके साथ साथ बुल बाफेलो ऐसे कई जानवार को भूत सुन्दर से पेंटिंग के रूप में किये और इस जानवार को हंटिंग करने का तरीखा भी यहां पर बताया गया और वो हंटिंग के लिए इस्तिमाल किया गया वो हत्यार है बाव और यारो की यहांपर प्रदशना की बाव और यारो को भावत सुन्दर से डिजाइन कर लिया गया भीम बैटका में और ऐसे जो राक केट के वो पेंटिंग्स है और राक शेल्टर पेंटिंग्स है यह Pehistoric र कहीं सिलायुक का एक भहुत बड़ा प्राचीन साइट है और ये पूर्व चारत्रिक और पूर्व एतिहासिक शेलचित्र हो गया और इसको भहुत बड़ा और महत्वपुर्ण एक साइट माना जाता है प्रिहिस्टारिक का राकट का शेट में और पेट्रोग्लिफ का मतलब ये हो गया पूर्व इतिहासिक शेलचित्र को पेट्रोग्लिफ कहते हैं धन्यवाद दोस्त आज की जो चर्चा में आप प्रश्न और उत्तर के रूप में हम जो चर्चा किये वो चर्चा में भाग लेने का भहुत भहुत धन्यवाद हमारा जो विजडम जाप्स का जो कु किजिएगा आप जो हमारे वीडियोस की चर्चा में भाग लेने का भहुत भहुत धन्यवाद कि अग्यों कि अग्यों कि अग्यों कि अग्यों कि अग्यों कि